दोस्तों, आज की जो हमारी मूवी होने वाली है, वो बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल टॉपिक पर है और ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को ये मूवी पसंद भी ना आए। इस मूवी में डार्क लव स्टोरी को बताया गया है और ये भी बताया गया है कि कोई अपने प्यार के लिए कहाँ तक जा सकता है। तो चलिए आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। शुरुआत में मूवी में हमें एक लड़की दिखती है जो कि प्रेग्नेंट थी और वो अपने पेट पर हाथ फेर कर अपने होने वाले बच्चे को महसूस कर रही थी और मूवी के इंट्रो के साथ ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में एक 14-15 साल की एक लड़की समंदर के किनारे अपने कपड़े चेंज कर रही थी और तभी वहाँ से पास में से एक लड़का निकलता है और उसे बड़ी अजीब नज़रों से देखता है। अब अगेन ये सीन कट होता है और रात के समय ये लड़की अपने रूम में थी और अपने पेट पर हाथ फिरा रही थी। इस लड़की का नाम रिबेका था और ये अगले दिन उसी लड़के से मिलती है जिसका नाम टॉमी था। रिबेका अपने ग्रैंडफादर के घर पर वेकेशन बनाने आई थी, जो कि जर्मनी में था और इस शहर से काफ़ी ज़्यादा दूर दराज वाले इलाके पर था और यहाँ पर रिबेका कुछ समय के लिए रहने के लिए आई थी। अब यहाँ पर टॉमी और रिबेका दोनों दोस्त बन गए थे और देखते ही देखते इनकी दोस्ती और गहरी होती जा रही थी और ये अपना ज़्यादातर समय साथ में ही बिताते थे। फिर एक दिन ऐसा आता है जो कि दोनों के लिए बहुत बुरा था। रिबेका टॉमी को ये बताती है कि उसकी मॉम अब से टोक्यो यानी कि जापान में जॉब करेगी, जिसके कारण उसे भी यहाँ से जाना होगा, जो कि दोनों के लिए बहुत बुरा था क्योंकि दोनों बिछड़ रहे थे। और फिर जल्दी ही रिबेका टॉमी को छोड़कर चली जाती है। अब ये सीन कट हो जाता है और दूसरे सीन में हम एक यंग लड़की को देखते हैं जो कि फिर से जर्मनी आई थी और टॉमी को ढूंढ रही थी। ये यंग लड़की रिबेका ही थी जो कि 12 सालों के बाद टोक्यो से लौट रही थी। रिबेका सबसे पहले टॉमी की मॉम से मिलती है, जो कि उसे पहली नज़र में पहचान ही नहीं पाती। रिबेका उन्हें याद दिलाती है कि वो वही रिबेका है जो कि 12 साल पहले यहाँ पर रहने के लिए आई थी, जिसके बाद में टॉमी की मॉम रिबेका को टॉमी का एड्रेस बताती है, जहाँ पर वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ में रहता था। रिबेका टॉमी की गर्लफ्रेंड को देखकर खुश नहीं होती, लेकिन जब वो टॉमी से मिलती है, तब वो सब कुछ भूल जाती है। दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत खुश होते हैं और साथ में जब वे बातें कर रहे थे, तब टॉमी की गर्लफ्रेंड रिबेका से जिलस होकर वहाँ से चली जाती है, जिसके बाद में रिबेका टॉमी को ये बताती है कि उसकी डिग्री ख़त्म हो गई है और वो एक सॉफ्टवेयर डिज़ाइनर है। और फिर दोनों बहुत देर तक बातें करते हैं, जिसके बाद रिबेका अपने घर चली जाती है। रिबेका के वापस आने और टॉमी के मिलने से दोनों बहुत खुश थे और पहले की ही तरह टाइम स्पेंड करने लगे थे। रिबेका टॉमी से सच्चा प्यार करती थी और उसे उनके बचपन की हर एक बातें याद थी।
और टॉमी ने भी दोनों के बचपन की हर एक चीज़ को संभाल कर रखा हुआ था। मतलब कि इन दोनों का प्यार सच्चा था और अभी भी एक दूसरे के दिल में जिंदा था। फिर एक दिन टॉमी रिबेका को ये बताता है कि वो एक बायोलॉजिस्ट है और वो एक एनवायरनमेंट एक्टिविस्ट के ग्रुप से जुड़ा हुआ है, जो कि जानवरों की क्लोनिंग करके जानवरों की पॉपुलेशन को बढ़ाना चाहते हैं। अब जिन भी लोगों को क्लोनिंग का मतलब नहीं पता तो मैं उन्हें ये बता दूं कि क्लोनिंग जिसमें एक जानवर का हूबहू क्लोन बनाया जाता है और सीधी भाषा में कहूँ तो उनकी फोटोकॉपी की जाती है। मतलब कि अगर एक जानवर से दूसरे जानवर की क्लोनिंग की जाएगी तो उनमें ज़रा भी फ़र्क नहीं होगा, वो हूबहू एक दूसरे जैसे दिखेंगे और यहाँ तक कि उनके डीएनए में भी कोई बदलाव नहीं होंगे, मतलब कि दोनों के डीएनए सेम ही होंगे। जिसके बाद में टॉमी रिबेका को अपने क्लोन किए हुए कुछ कीड़ों को दिखाता है और उससे उनका ग्रुप ज्वाइन करने को भी कहता है। और रिबेका तो टॉमी की हर एक चीज़ से खुश थी। फिर नेक्स्ट डे दोनों टॉमी के कार से जा रहे थे अपने एक्टिविस्ट ग्रुप में शामिल होने के लिए और रास्ते में रिबेका टॉमी से कहती है कि कितना अच्छा मौसम है, क्यों ना प्रकृति के इस नज़ारे का मज़ा उठाया जाए। और फिर टॉमी कार को वहीं पर रोक देता है। रिबेका पहले कार से उतरकर मैदानों की ओर बढ़ती है, लेकिन यहाँ पर एक ऐसा हादसा होता है जो कि रिबेका का दिल तोड़ देता है। टॉमी का कार से उतरते समय एक्सीडेंट हो गया था और वो ऑन द स्पॉट ही मर चुका था, जिससे कि रिबेका पूरी तरह से टूट जाती है। वो टॉमी का संभाला हुआ गिफ्ट देखती है जिसमें टॉमी ने बचपन में ही लिखा था कि वो हमेशा रिबेका का वेट करेगा। रिबेका पूरी तरह से टूट चुकी थी और वो सुसाइड करने की भी कोशिश तो करती है, लेकिन ऐसा नहीं कर पाती। फिर नेक्स्ट सीन में रिबेका टॉमी की कब्र पर फूल चढ़ाने आई हुई थी। वो वहाँ पर फूल चढ़ाती है और फिर टॉमी के पेरेंट्स को अपने घर पर कुछ डिस्कस करने के लिए बुलाती है। रिबेका उन्हें कुछ ऐसा बताती है जिससे कि उनका दुख एक पल में ही मुस्कुराहट में बदल जाता है। दरअसल रिबेका ये चाहती थी कि टॉमी का क्लोन बनाया जाए, जिसके लिए उसे टॉमी के दोनों पेरेंट्स के स्किन के टिश्यू चाहिए थे। टॉमी की माँ पहले इसके बिल्कुल खिलाफ थी, लेकिन टॉमी के फादर उसे मना लेते हैं और वो अपने सेल के टिश्यू रिबेका को लाकर दे देते हैं, जिसे लेकर के रिबेका वापस टोक्यो आती है और रिबेका टॉमी के डीएनए से उसका क्लोन बनाती है और वो उसे अब अपने पेट में पालने वाली थी, जो कि वक्त के साथ धीरे धीरे बड़ा होता है और फिर समय आने पर ऑपरेशन के द्वारा रिबेका के बच्चे को जन्म भी दिया जाता है, जो कि असल में रिबेका का बच्चा नहीं बल्कि टॉमी का क्लोन था। वो रिबेका ने बस उसे अपने कोख में पाला हुआ था। और फिर रिबेका अपने बच्चे के जन्म के बाद में उसे वापस जर्मनी लेकर आ जाती है। रिबेका अपने बच्चे का पूरा ख्याल रखती है और वो अब धीरे धीरे बड़ा भी हो रहा था। रिबेका का बच्चा जब थोड़ा बड़ा होता है और बोलने लगता है तो वो बार बार रिबेका से अपने पिता के बारे में पूछता है, जिसके जवाब में रिबेका हर बार उसे टाल दिया करती थी। और हम ये देखते हैं कि रिबेका और उसके बच्चे के बीच में कुछ ज़्यादा ही क्लोज रिलेशन था। रिबेका ने अपने इस बच्चे का नाम भी टॉमी ही रखा था और ये हूबहू टॉमी के बचपन वाले रूप जैसा ही दिखता था।
फिर एक दिन ऐसा होता है कि रिबेका टॉमी की फ्रेंड को अपने घर पर इनवाइट करती है, लेकिन वो उसके यहाँ पर आने से मना कर देती है। जिसके बाद में उस बच्चे की माँ रिबेका को बुलाकर यह कहती है कि वो उसके क्लोन बच्चे को उनके बच्चों से दूर ही रखे, जिसे सुनकर रिबेका को बहुत बुरा लगता है, क्योंकि रिबेका ये नहीं चाहती थी कि उसके बच्चे टॉमी को ये कभी भी पता चले कि वो एक क्लोन है। अब एक दिन होता ये है कि टॉमी के बर्थडे वाला दिन था। रिबेका ने टॉमी के सभी फ्रेंड को इनवाइट किया हुआ था, लेकिन किसी भी बच्चे के पेरेंट्स अपने बच्चे को टॉमी के बर्थडे पर नहीं भेजते और बेचारे टॉमी को अकेले ही अपना बर्थडे सेलिब्रेट करना पड़ता है। इस इंसिडेंट के बाद में रिबेका ये जान गई थी कि वो ज़्यादा दिन तक यहाँ पर रही तो आसपास के लोगों से टॉमी को पता चल जाएगा कि वो कौन है और उसका जन्म कैसे हुआ है। और फिर इसीलिए ही रिबेका अपने घर को और दूर दराज के इलाके में बनवाती है, जहाँ पर कोई भी टॉमी को उसके पिता की असलियत के बारे में न बताए। रिबेका वहीं पर छोटे टॉमी की पढ़ाई और बाकी की चीज़ें वहीं पर करवाती है, लेकिन छोटा टॉमी उसे बार बार अपने पिता के बारे में पूछता है, लेकिन हर बार की ही तरह इस बार भी रिबेका उसे टाल दिया करती है। फिर समय बीतता जाता है और जब टॉमी पूरी तरह से बड़ा होता है तो वो बिल्कुल बड़े वाले टॉमी के ही जैसा दिखता था। और हम ये देखते हैं कि रिबेका और छोटे टॉमी का रिश्ता कुछ और ही था। रिबेका को छोटे टॉमी की गर्लफ्रेंड से जलन होती थी, लेकिन अब टॉमी बड़ा हो रहा था और उसे भी बड़े टॉमी की ही तरह बायोलॉजी में बहुत इंटरेस्ट था, जैसे कि वो वही टॉमी हो जिसकी एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। फिर एक दिन छोटा टॉमी अपनी गर्लफ्रेंड मोनिका से अपनी मॉम को मिलवाने के लिए लाता है, जिसे देखकर रिबेका खुश नहीं होती और उसे टॉमी के प्रति इनसिक्योरिटी होने लगती है। और हमें देखते हैं कि रिबेका खुद ही टॉमी के करीब आने की कोशिश में थी और धीरे धीरे होता यह है कि टॉमी को भी रिबेका की तरफ यानी अपनी माँ की तरफ अट्रैक्शन हो रहा था। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं और एक दिन असली टॉमी की माँ रिबेका के घर पर पहुंचती है, जो कि और ज़्यादा बूढ़ी हो गई थी। और वो जब क्लोन वाले टॉमी को देखती है तो उसे देखकर दंग रह जाती है, क्योंकि वो हूबहू उसके असली बेटे टॉमी जैसा दिखाई दे रहा था। छोटा टॉमी ये समझ नहीं पाता कि ये औरत कौन है जो कि उसे ऐसे देख रही है और असली टॉमी की माँ भी चुपचाप वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद में टॉमी रिबेका से उसके बारे में पूछता है कि वो औरत कौन थी, लेकिन रिबेका उससे कुछ नहीं कहती। समय अब ऐसे बीतता जाता है और अब धीरे धीरे टॉमी के बिहेवियर में भी चेंज होने लगा था। वो अजीब अजीब हरकतें करता था, जिससे कि उसकी गर्लफ्रेंड भी उससे डरने लगी थी और फिर एक दिन मोनिका टॉमी को छोड़कर वहाँ से चली जाती है। फिर हम ये देखते हैं कि रिबेका टॉमी के डीएनए को बार बार टेस्ट किया करती थी कि छोटे टॉमी के डीएनए में कितना चेंज आया और वो बार बार उसे असली वाले टॉमी के डीएनए से मैच किया करती थी और वो आज से नहीं बल्कि छोटे टॉमी के बचपन से ही ऐसा करती आ रही थी।
टॉमी बार बार रिबेका से अपने पिता के बारे में पूछता है, लेकिन इस बार रिबेका छोटे टॉमी को टालती नहीं है, बल्कि वो उसे असली टॉमी और उसके बचपन की बातें याद दिलाती है, जिससे कि टॉमी परेशान हो जाता है और समझ नहीं पाता कि रिबेका उससे क्या कहना चाहती है। और फिर रिबेका छोटे टॉमी को असली टॉमी का लैपटॉप देती है, जिसमें असली टॉमी के बचपन के फ़ोटोज़ थे। वो बिल्कुल उसकी तरह दिखाई देता था। छोटा टॉमी बायोलॉजी में पहले ही बहुत अच्छा था और वो तुरंत समझ जाता है कि वो एक क्लोन है, टॉमी का क्लोन। जिसके बाद में छोटा टॉमी रिबेका पर गुस्सा करता है और रिबेका उससे कहती है कि वो वापस आ चुका है, उसका असली टॉमी वापस आ गया है। रिबेका और टॉमी धीरे धीरे क्लोज आते हैं और दोनों एक दूसरे को किस भी करते हैं और फिर दोनों इतने ज़्यादा क्लोज आ जाते हैं कि दोनों के बीच में इंटरकोर्स होता है और फिजिकल रिलेशनशिप भी बन जाता है और फिर दोनों कुछ समय साथ में बिताते हैं। अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि टॉमी ने अपना सारा सामान पैक कर लिया था और वो घर को छोड़कर जा रहा था और वो जाते जाते रिबेका को मॉम नहीं बोलता और वो थैंक यू रिबेका बोलकर वहाँ से चला जाता है। और जो औरत मूवी की स्टार्टिंग में प्रेग्नेंट थी वो रिबेका ही थी, लेकिन उसके पेट में कोई क्लोन नहीं बल्कि असली बच्चा था, टॉमी का बच्चा। और ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। दोस्तों, मूवी में ये बताया गया है कि रिबेका टॉमी से वादा करके जाती है कि वो ज़रूर आएगी और टॉमी भी उसका इंतज़ार 12 सालों तक करता है, लेकिन उनकी किस्मत में मिलना नहीं लिखा था। टॉमी एक्सीडेंट में मर जाता है और फिर रिबेका टॉमी के डीएनए की कॉपी बनाकर उसके क्लोन को जन्म देती है, जो कि ना तो टॉमी का बेटा होता है और ना ही रिबेका का। वो बस एक क्लोन होता है जिसे रिबेका ने अपने बच्चे की तरह पाला था। लेकिन बड़े होने पर वो उसे सब कुछ बता देती है कि वो असली टॉमी का क्लोन है जो उससे बेइंतहा प्यार करता था। मूवी के एंड में दोनों इंटीमेट होते हैं और क्लोन टॉमी रिबेका को असली बच्चा देकर वहाँ से चला जाता है। दोस्तों हाँ, मैं ये मानता हूँ कि मूवी का कॉन्सेप्ट थोड़ा ठीक नहीं है, लेकिन इसमें बुराइयों के साथ साथ कुछ अच्छाइयाँ भी है। जैसे कि रिबेका और टॉमी दोनों का प्यार इतना गहरा होता है कि ये 12 साल तक एक दूसरे का इंतज़ार करते हैं और आजकल तो जितने मौसम उतनी मोहब्बतें। खैर, ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और आप सभी लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, कुछ ऐसी मूवीज़ होती है जिन्हें मैं यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर सकता और ना ही वो कहीं पर अवेलेबल है, जिसका मैंने अलग से एक और चैनल बनाया हुआ है और आपको वहाँ पर डिस्टर्बिंग, बैंड और और भी अलग अलग तरह की कैटेगरीज की मूवीज़ के वीडियोस मिलेंगे, तो उसे भी Subscribe कर लेना, क्योंकि यहाँ पर बस आपको Horror वीडियोस मिलेंगे और वहाँ तो बस आपको देखकर ही पता लग जाएगा। चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है और उसे याद से Subscribe कर लेना। और अब हम मिलेंगे नए वीडियो में किसी और मूवीज़ के साथ में।